Hey guys, a very good वाला गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? मैं Riya Rathore एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC wallah ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। और जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम लोगों के बीच डिसाइड हुआ था कि संडे को शाम पाँच बजे हम लोगों को करंट अफेयर का सेशन लेना है, यानी कि मार्च के जो अपडेट्स हैं वो हम लोग कवर करने वाले हैं आज के सेशन में। लेकिन सेशन को शुरू करें, एक मुलाकात तो बनती है ना। आज पूरा दिन बीत गया आप लोगों से मिले हुए, आप लोगों से बात किए हुए, आप लोगों से मतलब आप लोगों को देखे हुए, ठीक है। तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। जैसे शानवी है, शांति है, कृतिका है, रॉबिन है, मासूम प्रिया है, राधे है, आयुषी है, सोनम है, डॉली है, अंजलि है, निशु है, नेहा है, आदित्य है, शानवी है, विशाल है, सोनम है, रवि है। भाई इसके अलावा जैसे कि मैं देखना चाहूँ तो नेत्रपाल भी आ चुके हैं, सुचित्रा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, सुचित्रा के अलावा जैसे निशु आ चुकी हैं, है ना, रूबी भी हमारे साथ आ चुकी हैं, अंजलि है, गौतम जी हैं, मीना है, कृतिका है, आदित्य है। स्वागत है भाई सभी का, है ना, जितने लोग जुड़ चुके हैं सभी का स्वागत है। शुरू किया जाए आज का सेशन, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए। कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा, कितने क्वेश्चन आप सही कर पाए ये मुझे प्लीज आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। आप सभी को पता है कि पढ़ना और सीखना में बहुत कुछ होता है और समय हमारे पास बहुत कम होता है। तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और आज का पहला क्वेश्चन, पहला पहला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ साहसिक पर्यटक स्थल का पुरस्कार जो है वो मिला है। अगर मैं इस बार की बात करना चाहूं 2023 में, तो आप ये बोलेंगे बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन, है ना, best adventure tourism destination Uttarakhand है, लद्दाख है, जम्मू कश्मीर है, या फिर अगर हम बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश, है ना। हाँ जी, शुरुआत किया जाए। Best adventure, best adventure tourism destination, यानी कि कुल मिला के घूमने फिरने के लिए जो हमारे लिए ज़रूरी है या फिर घूमने फिरने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण स्थान बना है वो कौन सा वाला बना है। तो आंसर है आपका उत्तराखंड, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, या फिर मैं बात करूं हिमाचल प्रदेश। हाँ जी, कुछ लोगों का जम्मू कश्मीर आ रहा है, कुछ लोगों का उत्तराखंड आ रहा है, पक्का 110%। हाँ हाँ, सब लोगों का जम्मू कश्मीर आया, अरे वाह। लास्ट टाइम की बात करेंगे तो लास्ट टाइम उत्तराखंड था। अगला क्वेश्चन है federation of Indian chambers of commerce and industry FICCI के महासचिव के रूप में अपॉइंट किया गया है, और ये किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो फिक्की के महासचिव बदले हैं भाई, है ना। अगर हम बात करेंगे तो सेक्रेटरी जनरल ऑफ, है ना, federation of Indian chambers of commerce FICCI के जो नए हेड है शैलेश पाठक है, दिलीप चिनॉय है, अरुण चावला जी है, या फिर हम बात करते हैं संजीव मेहता। हाँ जी, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा भाई? देखो शैलेश पाठक पूछा क्या है, सबसे पहले तो ये बताना जरा फिक्की के इस समय जो अध्यक्ष हैं वो कौन है, है ना। इस समय जो फिक्की के अध्यक्ष हैं फिक्की के अध्यक्ष, या फिर मैं बात करना चाहूं फिक्की के जो हेड है ये कौन है, अध्यक्ष या हेड। यहाँ पर जो बात हो रही है वो तो सेक्रेटरी जनरल की बात हो रही है, बिल्कुल एकदम करेक्ट कहा मैम। शैलेश पाठक 110% ठीक है। किसको रिप्लेस किया था? तो भाई दिलीप चिनॉय जी को रिप्लेस किया था शैलेश पाठक जी ने, ठीक है। हाँ जी, सुब्रकांत पांडा, अरे वाह, याद रखिएगा सुब्रकांत पांडा, सुब्रकांत पांडा ये इस समय इसके अध्यक्ष हो जाएंगे, किसके? तो भाई फिक्की के अध्यक्ष हो जाएंगे सुब्रकांत पांडा। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 के फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को 19 रनों से हरा करके छठी बार खिताब अपने नाम कर लिया। ये आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का कौन सा संस्करण था? तो भाई बात हो रही है women's T twenty world cup, women's T twenty world cup, women's T twenty world cup 2023 final की मैं बात करूं तो किस किस के बीच में है? तो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच में है ये, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका। और ऑस्ट्रेलिया इसको जीत जाएगा कौन सी बार? तो सिक्स्थ टाइम, सिक्स्थ टाइम। तो ये वुमेन्स वर्ल्ड कप का जो है ये कौन सा एडिशन था या कौन सा संस्करण था? तो मैम एट्थ वाला एडिशन, या फिर मैं बात करूं तो एट्थ वाला संस्करण हमारा बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, शिव शिव या फिर शिव मोगा, शिव मोगा हवाई अड्डा, या फिर हम कह सकते हैं शिव मोगा एयरपोर्ट, एयरपोर्ट। और जब हम शिव मोगा की बात करेंगे तो आंसर क्या बनेगा? कर्नाटका, कर्नाटका। करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन डी यानी कर्नाटका बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रेस सूचना ब्यूरो के जो नए महानिदेशक अपॉइंट हुए हैं ये कौन अपॉइंट हुए हैं? तो भाई अगर आप बात करोगे principal director general of press information bureau, director general of press information bureau Rajesh Malhotra है, सत्येंद्र प्रकाश है, शैलेश पाठक है, Ranjana Prakash Desai. Indian press council, Indian Indian press council, Indian press council, इसके अध्यक्ष कौन हो जाएंगे? तो इसके अध्यक्ष हो जाएंगे रंजना प्रसाद देसाई, है ना, रंजना प्रकाश देसाई। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टर जनरल बोला है तो राजेश मल्होत्रा पक्का? बेटा सबके सब गलत आंसर दे रहे हैं इस क्वेश्चन का, उम्मीद न थी तुम लोगों से, सारे टोटल गलत दे रहे हो, ऐसा कैसे? अरे ये तो इंडियन प्रेस काउंसिल के जो अध्यक्ष हैं वो रंजना प्रकाश देसाई है, लेकिन इन्होंने महानिदेशक पूछा है तो राजेश मल्होत्रा। आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए राजेश मल्होत्रा। सर्वश्रेष्ठ फीफा फुटबॉल अवार्ड में निम्नलिखित में से कौन सबसे बेस्ट फुटबॉलर जो है वो चुना गया है? तो बात हो रही है बेस्ट फुटबॉलर, है ना, बेस्ट फुट।
बॉलर है ना, बेस्ट फुटबॉलर जो चुना गया है ये किनको चुना गया है, कब के लिए बोल रहा है ये आप लोगों से, तो भाई इस बार के लिए ही है ना। तो बेस्ट फुटबॉलर जो चुना गया है वो केवल एक ही पर्सन हो सकता है और इनका नाम हो जाएगा मेसी। मेसी पक्का। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर हम लोगों का बनेगा ऑप्शन सी नियोनल लियोनल मेसी। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी ये अलेक्सिया अलेक्सिया पुटेलस को चुना गया है और जो अलेक्सिया पुटेलस है ये बिलोंग करती हैं कहाँ से? तो भाई ये बिलोंग करती हैं स्पेन से। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष की बात की है फुटबॉलर में, तो वो तो मेसी चुने ही गए हैं, बाकी आप गोल कीपर का नाम भी याद रख सकते हैं, लेकिन मेन और फीमेल है ना, बेस्ट की मैं बात करूं तो मेन और फीमेल आप लोगों को क्या रखने हैं, याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष अमोल काले की घोषणा के अनुसार वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर का स्टैचू लगाया जाएगा। तो ये जो वानखेड़े स्टेडियम है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा और ऐसा पहली बार होगा जब किसी क्रिकेटर के जीवित रहते हुए उसका स्टैचू जो है वो लगाया जा रहा है, ठीक है। इससे पहले हम लोग एक प्लेयर का स्टैचू, फीमेल प्लेयर का स्टैचू हम लोग पढ़ चुके हैं, जरा बताने की कोशिश करना उनका नाम और किस देश में उनका स्टैचू जो है वो लगाया जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष अमोल काले की घोषणा के अनुसार वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर का स्टेडियम स्टैचू लगाया जाएगा। और ये जो वानखेड़े स्टेडियम है ये कहाँ पर है मैम? तो ये हो जाएगा मुंबई में। अच्छा, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अपने यहीं पर है, है ना, और नाम क्या हो जाएगा? तो Narendra Modi cricket stadium, Narendra Modi cricket stadium, cricket stadium, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अपने यहीं पर है और ये हो जाएगा गुजरात में। गुज बेलिंडा क्लार्क, अरे क्लैपिंग होनी चाहिए, Australia, Belinda Clark, Belinda Clark, Clark, और कहां पर? तो भाई ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, बेलिंडा क्लार्क ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन देखो, सेना के कर्मचारियों के उपाध्यक्ष के रूप में एमवी सुचिंद्र कुमार ने लेफ्टिनेंट जनरल बग्गावल्ली सोमेश्वर राजू का स्थान लिया है। भारतीय सेना के प्रमुख कौन है? केवल इतना याद रखिएगा आप लोग सारे के सारे कि अगर मैं बात करने की कोशिश करूं तो vice chief of Indian army staff है ना, vice chief of Indian army, vice chief, vice chief of Indian army, Indian army, vice chief of Indian army. और ये बने कौन है? तो इनका नाम याद रखिएगा, M V Suchindra Kumar, M V Suchindra, M V Suchindra Kumar, M V Suchindra Kumar. और इन्होंने जो रिप्लेस किया है वो बी एस राजू को जो है वो रिप्लेस किया है, रिप्लेस बी एस राजू को, बी एस राजू को, ठीक है। बाकी chief of the army staff आप लोगों से जानना चाहता है इस समय कौन हो जाएंगे? मनोज पांडे जी, पक्का? हाँ जी। तो इस समय chief of the Indian army कौन बने हैं? तो इस समय chief of the Indian army हो जाएंगे मनोज पांडे जी। अगला क्वेश्चन क्या रहा है, 2 MARCH 2023 को 3 दिवसीय पूसा कृषि विज्ञान मेला श्री अन्न के साथ पोषण, भोजन और पर्यावरण संरक्षण विषय, कुछ नहीं याद रखना, बस इतना याद रखो, पूसा कृषि विज्ञान मेला इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? पूसा कृषि विज्ञान मेला है ना, ये एक एग्रीकल्चर से रिलेटेड आपका एक फेस्ट हो जाएगा, या फिर मैं ये कहूँ कि फेस्टिवल हो जाएगा, और इसका नाम हो जाएगा पूसा, ठीक है। हाँ जी, नाम इसका क्या हो जाएगा? पूसा। और इसका आयोजन जो किया गया है मैम, ये किया गया है दिल्ली, पक्का? तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? देश की राजधानी दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने किस देश में शिन्यू मैत्री एक्सरसाइज में भाग लिया है? तो एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है शिन्यू मैत्री, शिन्यू मैत्री। अच्छा, जब हम शिन्यू मैत्री की बात करते हैं, धर्म गॉर्जियन हो जाता है, वीर गॉर्जियन हो जाता है, धर्म गॉर्जियन, धर्म गॉर्जियन, वीर गॉर्जियन, वीर गॉर्जियन, जिमेक्स, ये सारी की सारी एक्सरसाइज तो हम लोगों की जापान के साथ होती है, है ना। ये सारी की सारी एक्सरसाइज हमारी किसके साथ होती है? तो भाई जापान के साथ। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? जापान। 110%। मैम ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, जापान। अगला क्वेश्चन है, 2018 में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित हैकानी जखालू किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी है? अरे वाह, बात हो रही है किसको लेकर के? तो फर्स्ट वुमेन लेजिस्लेटर बनी है। ये कहाँ की बनी है? फर्स्ट वुमेन लेजिस्लेटर, इनका नाम हो जाएगा हेकानी जखालू। और जब हम हेकानी जखालू की बात करते हैं तो असम है, नागालैंड है, तेलंगाना है, या फिर मैं बात करूं उत्तराखंड। हाँ, धर्म गॉर्जियन, बिल्कुल, वीर गॉर्जियन, जिमेक्स, शिन्यू मैत्री, ये सारी की सारी एक्सरसाइज हमारी किसके साथ होती है? तो ये सारी की सारी हमारी जापान के साथ होती है, ठीक है। हाँ जी, तो 2018 में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित हेकानी जखालू किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी है? नागालैंड, पक्का नागालैंड? हाँ, 110% आंसर क्या बनेगा? तो मैम नागालैंड हमारा बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई शतरंज महासंघ द्वारा player of the year award ये किसको चुना गया है? प्लेयर of the player of the year award, player of the year award, ठीक है, player of the year award Asian chess federation के द्वारा, एशियन चेस फेडरेशन के द्वारा, फेडरेशन के द्वारा। तो आंसर क्या बनेगा? The one and only D Gukesh. Answer आपका क्या बनेगा? ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अच्छा, रश्मि शुक्ला जी को एसएसबी का हेड अपॉइंट किया गया है, तो बात आप लोगों को याद रखनी है, एसएसबी, एसएसबी का नया हेड जो अपॉइंट किया गया है, न्यू हेड, ये रश्मि शुक्ला जी को अपॉइंट किया गया है। रश्मि शुक्ला, रश्मि शुक्ला जी को क्या किया गया है? अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रीवा जिले के एक तहसील है मऊगंज, और ये जो मऊगंज है ये एमपी का क्या बना है? फिफ्टी थर्ड वाला डिस्ट्रिक्ट, फिफ्टी थर्ड वाला डिस्ट्रिक्ट कहाँ का? एमपी का। बेटा जरा बताना भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? फिफ्टी थर्ड वाला जो टाइगर रिजर्व है ये कौन सा है? भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व। हाँ हाँ, अगला क्वेश्चन देखो, स्वच्छ ऊर्जा परिवर्तन प्रयासों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला भारतीय राज्य कौन सा है? या फिर मैं आपसे ये कहूं तो best performing Indian state, best performing Indian state जो है ये कौन सा है बेटा? क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन एफर्ट्स में, है ना, क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन एफर्ट्स में। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? कर्नाटका। हाँ पक्का, ठीक है, हाँ जी। तो जितने लोगों का आंसर आ रहा है इसमें से कर्नाटका, कर्नाटका फर्स्ट पे था, गुजरात सेकंड पे था, और अगर मैं बात करूं हरियाणा आपका थर्ड पर हो जाएगा और पंजाब आपका क्या हो जाएगा? फोर्थ पर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? कर्नाटका, बिल्कुल ठीक है। देखो कर्नाटका आपका फर्स्ट पर था, गुजरात आपका सेकंड पर है, हरियाणा आपका थर्ड पर है और पंजाब आपका फोर्थ पर है। बेटा रानीपुर टाइगर रिजर्व याद नहीं किसी को? रानीपुर, रानीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ का था? तो मैम ये था यूपी का, उत्तर प्रदेश का। और बेटा जी जो लोग अफवाहें फैला रहे हैं रिकॉर्डेड सेशन है, ये है वो है, बेटा अगर रिकॉर्डेड भी है तो तुम्हारा क्या जाता है? सीधी सी बात है ना, अगर सेशन रिकॉर्डेड भी है तो तुम्हारा क्या जा रहा है? तुम्हारा काम है पढ़ना, नहीं पढ़ना हो तो बिल्कुल ना पढ़ो, ठीक है। हाँ, अक्सर जो अफवाहें फैलाते हैं वो सबसे ज्यादा पढ़ंतु होते हैं, ठीक है, तो प्लीज इन पर आप बिल्कुल ध्यान ना दें। ये रिकॉर्डेड सेशन को भी दस-दस बार पढ़ते हैं, ठीक है, तो आप इनकी बातों पे बिल्कुल फोकस ना करें।
ओके ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई। क्वेश्चन आपसे कह रहा है गायक और शिक्षक नीला राम गोपाल का निधन हो गया है और जो नीला गोपाल है ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो भाई सबसे पहली बात तो है नीला राम गोपाल आपका भाई पूछता है एसएससी जो है, है ना, ऑब्यूचरीज गोपाल, ठीक है, ये कौन हो जाएंगे? तो भाई ये वोकलिस्ट हैं या फिर मैं ये कहूँ कि ये सिंगर है और सिंगर के साथ साथ ये टीचर है, सिंगर के साथ साथ ये टीचर हैं और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? हाँ जी, तो गुजरात है, उड़ीसा है, मेघालय है, तमिलनाडु। तमिलनाडु से पक्का? हाँ जी, आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा तमिलनाडु। ऑप्शन की मैं बात करूं डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुछ निधन है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनेंगे। सबसे पहले तो जैसे टीसीए रामानुजम है, ये आप ये बोल सकते हैं कि retired chief commissioner of income tax है, ठीक है। इसके बाद दुनिया के सबसे गंदे आदमी अमो हाजू का जो है वो निधन हो गया है। शरद यादव का 75 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, पॉलिटिशियन थे ये। केसरीनाथ त्रिपाठी का निधन हो गया। चार राज्यों के ये गवर्नर रह चुके हैं, बिहार के, मेघालय के, मिजोरम के और वेस्ट बंगाल के, ठीक है, बिहार के, मेघालय के, मिजोरम के और वेस्ट बंगाल के। इसके बाद है किस प्रदेश के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता रहमान राही का निधन हो गया है? तो रहमान राही बिलोंग करते थे जम्मू कश्मीर से, ठीक है। अच्छा, दिग्गज फुटबॉलर पेले का निधन हो गया 82 वर्ष की उम्र में, ये ब्राजील से थे, ठीक है, ब्राजील से हो जाएंगे। प्रित्जकर विजेता वास्तुकार अराता इसोजाकी का 91 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। इनका संबंध किस देश से था? तो अराता इसोजाकी, इनका संबंध जापान से होगा ना। इनका संबंध कहां से होगा? तो इनका संबंध हो जाएगा जापान से। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो ऑस्ट्रेलियाई सरकारी विश्वविद्यालय डीकन विश्वविद्यालय और बोलोंगोंग विश्वविद्यालय गिफ्ट सिटी परिसर में स्थापित किए जाने हैं। ये कहां पर मिलेगा आपको गिफ्ट सिटी? या फिर हम ये कह सकते हैं कि दो ऑस्ट्रेलियाई गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, ये ओपन होने जा रही है और ये भारत में कहां पर ओपन होगी? तो गुजरात है, तमिलनाडु है, मध्य प्रदेश है या फिर बच्चा हो जाएगा महाराष्ट्र। हाँ हाँ, चलो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? एम फॉर महाराष्ट्र, अपना महाराष्ट्र। चलो तो करेक्ट आंसर क्या? अरे महाराष्ट्र कैसे बनेगा भाई? गुजरात ना, गिफ्ट सिटी गुजरात। हाँ, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा गुजरात, ऑप्शन आपका ए। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक स्तर पर पारंपरिक दवाओं को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य की सरकार एससीओ के तहत पारंपरिक चिकित्सा पर पहले बी टू बी वैश्विक सम्मेलन में एक्सपो? कुछ नहीं याद रखना, केवल इतना याद रखना है कि एक्सपो ऑन ट्रेडिशनल मेडिसिन, बस काफी है, है ना, ट्रेडिशनल मेडिसिन को प्रमोट करने के लिए। ठीक क्या है? हाँ जी, first B to B global conference and expo on traditional medicine under SCO.
हाँ हाँ अंडर एससीओ तो केरला है, कर्नाटका है, मणिपुर है, या फिर मैं बात करूं असम। वैसे एससीओ की अगर हम बात करते हैं तो जो टोटल आपके जो मेंबर हैं वो नौ है, और नाइन्थ की अगर मैं बात करूं तो नाइन्थ वाला आपका क्या हो जाएगा, ईरान। नाइन्थ वाला आपका क्या हो जाएगा, तो भाई ईरान हो जाएगा। करेक्ट आंसर बनेगा असम। असम का नाम जब भी कभी आता है तो सर्वानंद सोनोवाल का नाम आपको याद रखना है, सर्वानंद सोनोवाल का नाम, क्योंकि इस समय मिनिस्ट्री ऑफ आयुष किसके पास है, तो वो इन्हीं के पास है। Ministry of AYUSH, ministry of AYUSH किसके पास है, तो सर्वानंद सोनोवाल के पास। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस शहर में बिम्स्टेक एनर्जी सेंटर के गवर्निंग बोर्ड की पहली बैठक करी है? ये मुझे कराना नहीं था लेकिन करा देती हूँ मैं, ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ जी, first meeting of the governing board of BIMSTEC energy centre, जिसको कहते हैं BEC, first meeting of the governing board of BIMSTEC energy centre, जिसको कहते हैं बीईसी। हाँ, गुलाब चंद कटारिया गवर्नर है असम के, है ना, गुलाब चंद कटारिया गवर्नर हो जाते हैं कहाँ के, तो गवर्नर हो जाएंगे असम के, ठीक। चलो खैर अगला क्वेश्चन देखिएगा, बेंगलुरु, सभी का ऑलमोस्ट जितने लोग आंसर कर रहे हैं बेंगलुरु। हाँ, तो आंसर आपका क्या बनेगा, तो भाई आंसर आपका बनेगा बेंगलुरु, यानी ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव के चौथे संस्करण का जो आयोजन किया गया ये कहां पर किया गया है? तो भाई बात हो रही है fourth edition national youth parliament का, ठीक है, fourth edition of fourth edition of national youth parliament festival का सबसे फर्स्ट टाइम 2019 में इसका आयोजन किया गया था। इस बार इसका कौन सा एडिशन है, तो इस बार इसका फोर्थ वाला एडिशन है। फोर्थ वाला क्या हो जाएगा, इस बार इसका फोर्थ वाला एडिशन हो जाएगा। तो भोपाल है, इंदौर है, जोधपुर है, या फिर मैं बात करूं तो देश की राजधानी दिल्ली। करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा, तो करेक्ट आंसर बनेगा हमारा देश की राजधानी दिल्ली, ऑप्शन डी, ठीक है। बाकी आप ये याद रखना कि ideas for a better tomorrow, India for the world, ये इस बार की थीम है नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल की, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मोटे अनाजों के प्रति जागरूकता के लिए श्री अन्न महोत्सव आयोजित किया गया है और ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? वैसे इंटरनेशनल मिलेट ईयर जो है वो घोषित किया गया वर्ष 2023 को, आप सभी बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हैं। इसी के तहत, है ना, इसी के तहत बहुत सारे आपके प्रोग्राम्स हो रहे हैं, बहुत सारे आपके फंक्शंस जो है वो आयोजित किए जा रहे हैं। तो उसी में एक फंक्शन और ऐड है जिसका नाम हो जाएगा श्री अन्न महोत्सव। बिहार है, झारखंड है, असम है, या फिर मैं बात करूं तो केरला।
बिहार। चलो तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर हम लोगों का बन जाएगा बिहार, यानी ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस राज्य के गुमला जिले में बहुउद्देशीय मेघा किसान मेले का उद्घाटन किया है? तो बस केवल इतना याद रखना कि मेघा किसान मेला, मेघा किसान किसान मेला, इसका जो आयोजन किया गया है ये कहाँ पर किया गया है? तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? झारखंड है, कर्नाटका है, उत्तराखंड है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूँ तो गुजरात। तुम पहले आंसर दो, है ना? हाँ हाँ आंसर करो आप सारे के सारे भाई। ये पटना की पारो नहीं है, ये पटना का परा है, है ना? और एक्चुअल में परास को सबसे ज्यादा शौक होता है परी बन करके घूमने का। माँ बाप खुश होते हैं कि हमारे घर में बेटे ने जन्म लिया है, लेकिन ये जो पापा के परा होते हैं ना, ये, या फिर मैं ये कहूँ कि जो मम्मी के मगरमच्छ होते हैं, ये यहीं पर मगरमच्छी बन के घूमते हैं, है ना? हम ये बोल सकते हैं मछली बन करके घूमते हैं। खैर कोई बात नहीं बेटा, अगला क्वेश्चन देखिएगा। टॉक विद पवन, बेटा पीडीएफ मिलेगी, तुम लास्ट तक एंड तक डटे तो रहो, बाद में फिर इन लोगों के लिए रिया मैम बहुत बुरी बन जाती है, है ना? हाँ हाँ ठीक है, परी आओ बेटा, पापा का पारा, तुम वैसे ही उनका पारा बने हुए हो। खैर अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? तो ये जो हम बात करते हैं किसान आ, मेले का, तो ये जो किसान मेला है ये आपका कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो बेटा झारखंड में, यानी ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल ठीक है। दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना भारत की अब तक की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है, ये कहाँ पर स्थापित की जा रही है? तो भाई एक बात आप सभी ध्यान रखिएगा, हाँ जी, दिबांग मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है, India's biggest ever hydro electric project है, और ये सेटअप किया गया है, कहाँ पर सेटअप किया गया है? तो आंध्र प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूं तो जम्मू कश्मीर, ठीक है। हाँ हाँ जम्मू कश्मीर, बेटा ध्यान से देखो। तो आंसर हम लोगों का क्या बनेगा? दिबांग मल्टीपर्पज जो प्रोजेक्ट है, तो आंसर हमारा क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा अरुणाचल प्रदेश, यानी ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पहला बोडोलैंड इंटरनेशनल ज्ञान फेस्टिवल ये आयोजित किया गया और ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव है, first Bodoland international knowledge festival.
First Bodoland international knowledge festival ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो असम है, केरला है, वेस्ट बंगाल है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूँ तो तमिलनाडु, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा मैम? ए वाला, ए फॉर असम, बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, बाहुबली नाम से दुनिया के पहले 200 मीटर लंबे बैम्बू क्रैश बैरियर का निर्माण किस राज्य के वाणी वरोरा राजमार्ग पर किया गया है? देखो इसका मतलब क्या होता है, देखो अगर हम बात करने की कोशिश करें भाई बैम्बू क्रैश बैरियर, जैसे कि वैसे तो बैरियर लोहे के बने होते हैं लेकिन ये बैम्बू का बना हुआ है और इसका नाम क्या दिया गया है, ये इस तरीके से जो सड़क के किनारे जो होता है, है ना, सड़क के किनारे अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो बाहुबली नाम से दुनिया का पहला 200 मीटर महाराष्ट्र में, पक्का? हाँ जी, महाराष्ट्र हमारा एकदम करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षित शहर परियोजना की शुरुआत कर्नाटक में किनके द्वारा करी गई है? तो भाई सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, safe city project, safe city project को शुरू किया गया है कर्नाटका बेंगलुरु से, कर्नाटका बेंगलुरु से। और इसकी जो शुरुआत करी गई है वो किसके द्वारा? तो भाई मोटा भाई के द्वारा, यानी अमित शाह जी के द्वारा, अमित शाह जी के द्वारा। ऑप्शन हमारा क्या बनेगा? बी बिल्कुल ठीक है, अमित शाह। अगला क्वेश्चन है, ए एम अहमद अहमदी का निधन हुआ है और ये जो है ये कौन है? तो ये रिसेंटली पास अवे हो चुके हैं, है ना, रिसेंटली ये पास अवे हो चुके हैं ए एम अहम अहमदी, ठीक है, ए एम अहमदी ये पास्ट अवे हो चुके हैं। तो फॉर्मर लॉ मिनिस्टर है, गुजरात के गवर्नर हैं, उड़ीसा के हेल्थ मिनिस्टर रह चुके हैं, या फिर मैं ये कहना चाहूँ कि फॉर्मर चीफ जस्टिस जो हैं ये रह चुके हैं। हाँ, तो करेक्ट आंसर हम लोगों का जो बनेगा वो बनेगा कि ये फॉर्मर चीफ जस्टिस जो है वो रह चुके हैं। फॉर्मर चीफ जस्टिस, भारत के फॉर्मर चीफ जस्टिस कौन से नंबर के हैं? तो ट्वेंटी सिक्स नंबर के सीजीआई रह चुके हैं, सीजीआई। और इनका नाम क्या हो जाएगा? जस्टिस ए एम अहमदी, है ना, जस्टिस अहमदी। अगला क्वेश्चन है, किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम में आयोजित छत्तीसवीं संतोष ट्रॉफी, छत्तीसवीं राष्ट्रीय संतोष ट्रॉफी फुटबॉल की है, फाइनल में कर्नाटक ने हराया और किसको हराया है? सेवेंटी सिक्स नंबर की है ये, सेवेंटी सिक्स नंबर की संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी। सबसे पहले तो ये बताओ संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है भाई, है ना? विनर कौन बनता है? तो विनर बनेगा कर कर्नाटका, और कर्नाटका ने जो हराया है यानी कि जो रनर अप रहेगा वो मेघालय। रनर अप कौन बनेगा? तो रनर अप बनेगा मेघालय। विनर कौन बना है? तो विनर बना है कर्नाटका, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिएगा बेटा, क्वेश्चन कह रहा है किस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी शशिधर जगदीशन को business standard banker of the year 2022 जो है वो चुना गया है। ठीक है, ओके ओके बेटा, अब तक तुमको ब्लॉक नहीं किए थे है ना, लेकिन अब कर रहे हैं ना, माफी चाहूंगी मैं आपसे। आप एक्स वाई जेड किसी भी टीचर की क्लास में जाके आपको जो अच्छा लगे आप वो चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मेरे सेशन में बिल्कुल मत करें क्योंकि मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। ठीक है, हाँ जी, तो अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन क्या रहा है कि किस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी शशिधर जगदीशन को business standard banker of the year 2022 चुना गया है। तो आंसर क्या बनेगा? एचडीएफसी, पक्का। ऑप्शन की मैं बात करूं तो ए बिल्कुल ठीक है, एचडीएफसी। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे स्वच्छ हवाई अड्डा घोषित किया गया, ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा? तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ना, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये सबसे क्लीन एयरपोर्ट जो है वो बना है। ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? अरे ये तो चमत्कार हो गया, इतना स्पीड से कहाँ बढ़ती है चीजें भाई। हाँ, तो ये आप लोगों को कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो करेक्ट आंसर हम लोगों का बनेगा देश की राजधानी दिल्ली, यानी ऑप्शन आपका ए बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना और किस देश की सेना के बीच में प्रथम संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 23, भाई ये फर्स्ट टाइम आयोजित हुआ है, नाम हो जाएगा इसका फ्रिंजेक्स, फ्रिंजेक्स। और जब हम फ्रिंजेक्स की बात करते हैं तो ये किस देश के साथ, मतलब हम लोगों ने इसको आयोजित किया है। आगे बढ़े, चलो, तो क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, भारतीय सेना और किस देश की सेना के बीच प्रथम संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 23 7 और 8 MARCH 2023 को केरल के तिरुवनंतपुरम के पंगोड़े स्टेशन में आयोजित किया गया है। तो बात वही है कि किसके साथ है, फ्रांस के साथ फ्रिंजेक्स। हाँ जी, फ्रिंजेक्स हमारा क्या बनेगा, फ्रिंजेक्स हमारा बनेगा फ्रांस के साथ, यानी ऑप्शन की मैं बात करूं तो बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, 28वें महालेखा नियंत्रक के रूप में अपॉइंट किया गया और ये कौन अपॉइंट हुए हैं? तो भाई बात हो रही है ट्वेंटी एट्थ नंबर के controller general of account, twenty eighth number के CGA controller general of account, और ये कौन अपॉइंट हुए हैं? एस एस दुबे हैं, रश्मि देसाई हैं, शैलेश पाठक हैं, या फिर अगर मैं बात करूं तो आंसर हमारा क्या बनेगा, राजीव रघुवंशी। ठीक है, राजीव रघुवंशी। चलिए, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा?
बिल्कुल बेटा देखो ट्वेंटी एट्थ नंबर के कौन बने हैं? ट्वेंटी एट्थ नंबर के सीजीए जो है ये अपॉइंट हुए हैं एस एस दुबे, ठीक है। नाम इनका क्या हो जाएगा? तो नाम हो जाएगा एस एस दुबे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस राज्य की सरकार 15 MARCH 2023 से परिवार चिकित्सक योजना जो है वो शुरू की है? फैमिली डॉक्टर स्कीम को जो शुरू किया गया ये किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो शुरू किया गया? Family doctor, family doctor scheme, family doctor scheme, और ये शुरू करी गई है केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर मैं बात करूं आंध्र प्रदेश। हाँ, भारती दास है ना बेटा, भारती दास को रिप्लेस किया है एस एस दुबे जी ने, भारती दास को, ठीक है, भारती दास को रिप्लेस किया गया है एस एस दुबे के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है किस राज्य की सरकार 15 MARCH 2023 से परिवार चिकित्सक योजना शुरू करेगी? तो केरला है, कर्नाटका है, तमिलनाडु है या फिर मैं बात करूं आंध्र प्रदेश। पक्का? हाँ, ऑलमोस्ट सबका आंसर आ चुका है भाई, आंध्र प्रदेश, यानी ऑप्शन की मैं बात करूं डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 7 MARCH 2023 को किस राज्य में अट्टुकल पोंगल फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया गया है? तो बात हो रही है पोंगल, पोंगल हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तमिलनाडु में। पोंगल, पोंगल की बात करोगे तो तमिलनाडु में, तमिलनाडु में पोंगल की बात करोगे तो तमिलनाडु में। और जब हम अट्टुकल पोंगल की बात करते हैं, अट्टुकल, अट्टुकल पोंगल ये कहाँ पर सेलिब्रेट होगा? तो ये सेलिब्रेट होगा केरला में। अट्टुकल पोंगल केरला, पक्का ना? अट्टुकल पोंगल केरला, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किन्हें नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से सम्मानित किया गया है? हाँ, अरे एक बालक बड़ा परेशान हो रहा है बेटा, क्यों परेशान हो रहे हो, है ना, कुछ हो गया है क्या? अच्छा, कुमार गौरव सर का कॉपी है पूरा, अच्छा वहां पढ़ लिया तुमने, उसके बावजूद भी तुम यहाँ आंसर ना दे पा रहे। भाई सर तो इतना अच्छा पढ़ाते हैं जिसकी कोई हद नहीं है, है ना, और उनका पढ़ाया हुआ तो दिमाग में ऑलरेडी छप जाता है, फिर बेटा तुम यहाँ पर भी आंसर ना दे पा रहे, ठीक है। हाँ, आप कहो तो आपकी बात करवा दी जाए सर से, ठीक है। तो बेटा तुम तो उनके स्टूडेंट हो, तुम्हें तो और शालीनता दिखानी चाहिए, है ना। हम लोग तो खैर छोटे मोटे हैं, लेकिन आप तो बहुत बड़े प्लेटफॉर्म के स्टूडेंट हैं। हाँ, तो आपको तो और शालीनता दिखानी चाहिए कि भाई आप गौरव सर के स्टूडेंट हैं, कुछ भी मतलब।
चलो खैर अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है किन्हें नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से सम्मानित किया गया है। और मेरे ख्याल से वो हमेशा यही सिखाते हैं कि हर टीचर की आप रिस्पेक्ट करें। मैंने जब जब उन्हें देखा है तब तब शायद हर क्लिप में, हर वीडियो में शायद सबसे ज्यादा टीचर्स की रिस्पेक्ट वही सर करते हैं, है ना। और आप यहाँ आकर के डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, इसका मतलब आप किसको डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो। खैर अगला क्वेश्चन देखिएगा। बड़ी देर से परेशान हो रहा था वो बच्चा ना, बहुत लंबे समय से परेशान। खैर मैं कभी बोलती नहीं आज तक और ना मैंने कभी बोला, लेकिन आज मैंने फर्स्ट टाइम बोला है, मतलब फर्स्ट टाइम मैंने मुंह खोला है अपना, है ना, यूट्यूब पर। क्वेश्चन देखिएगा बेटा, क्वेश्चन आपसे कह रहा है, हाँ जी, क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किन्हें नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो शिप्रा दास, पक्का? हाँ हाँ शिप्रा दास, बिल्कुल बेटा। आंसर आपका क्या बनेगा, तो ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, शिप्रा दास। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई या फिर फाइटर यूनिट की कमान संभालने वाली जो पहली महिला बनी है ये कौन बनी है? तो आंसर आप करने की कोशिश कीजिएगा, fighter unit command in the Indian air force who has become the first women to handle. तो पहली वुमेन जो बनी है ये कौन बनी है? भावना कांत है, अवनी चतुर्वेदी है, मोहना सिंह है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूं तो सालिजा धामी। <laughs> नहीं बेटा ऐसा नहीं है, मैं पर्सनली मिली भी थी सर से, तो सर ने बस केवल इतना बोला कि आप केवल मेहनत करते जाओ, बाकी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। जीवन में शांति बनाए रखनी है, एक तो एक धैर्य बनाए रखना है, और बाकी आप जो जवाब लोगों को दे सकती हैं वो केवल अपनी मेहनत से दे सकती हैं, ठीक है। तो मुझे आज भी याद है कि वो बस केवल इतना कहते हैं कि तुम बस मेहनत करो, ठीक है, आप बस केवल मेहनत करो, चीज़ें अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएंगी। खैर आंसर हम लोगों का क्या बनेगा भाई, तो जितने लोगों का आंसर आ चुका है, ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल ठीक है, जिनका आंसर आ चुका है शालिजा धामी। अगला क्वेश्चन है, BBC Indian sports women of the year पुरस्कार ये 2022 और इससे जो सम्मानित किया गया वो किनको सम्मानित किया गया है? तो BBC Indian sports women of the year, BBC Indian sports women of the year जो चुना गया है ये किनको चुना गया? नहीं सिर्फ साढ़े छह बजे तक होगी, छह बजे तक, आप परेशान मत हो, है ना, पढ़ लो आप बिल्कुल। तो देखो BBC Indian sports women of the year पुरस्कार ये शायद किनको मिला है, तो पीवी सिंधु है, भाविना पटेल है, अवनी चतु अवनी लेखिरा है, या फिर हम बात करें मीराबाई चानू, तो द वन एंड ओनली एक ही पर्सन हो सकता है, और इनका नाम क्या बनेगा, तो इनका नाम बनेगा मीराबाई चानू, ऑप्शन आपका डी। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्व फुटबॉल गोलकीपर कुप्पू स्वामी संपत का निधन हो गया, और ये जो कुप्पू स्वामी संपत है ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है। हम्म आगे बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के पूर्व फुटबॉल गोलकीपर हैं कुप्पुस्वामी संपत, इनका निधन हो चुका है, ये छोड़ करके जा चुके हैं हमें। तो ये जो बिलोंग करते हैं वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो कर्नाटका है, उत्तराखंड है, गुजरात है या फिर तमिलनाडु? कुप्पुस्वामी, हाँ जी, तो कुप्पुस्वामी की अगर मैं बात करूं तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? कर्नाटका से। अगला क्वेश्चन देखो, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रामचंद्र पौडेल ये किस देश के नए राष्ट्रपति जो है वो चुने गए हैं? तो बस एक नाम आप लोगों को याद रख लेना है और इनका नाम क्या हो जाएगा? तो इनका नाम हो जाएगा रामचंद्र पौडेल, ठीक है, रामचंद्र पौडेल। और ये जो रामचंद्र पौडेल है ये किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो नेपाल के, श्रीलंका के, पाकिस्तान के, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूं तो बांग्लादेश के। हाँ जी, रामचंद्र पौडेल, नेपाल, बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर आपका बनेगा नेपाल, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जन औषधि सस्ती भी अच्छी भी थीम के साथ पांचवा जन औषधि दिवस जो है ये किस मंत्रालय के द्वारा सेलिब्रेट किया गया है? बेटा सबसे पहले तो आप मुझे ये बताओगे कि जो जन औषधि दिवस है ये सेलिब्रेट कब होता है? जन औषधि, जन औषधि दिवस ये सेलिब्रेट कब होता है? जन औषधि दिवस ये कब मनाया जाता है या ये कब सेलिब्रेट होता है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया? केंद्र सरकार के द्वारा, ministry of health and family welfare के द्वारा, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा, या फिर हम बात करते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा। पक्का? बिल्कुल भाई, जन औषधि सस्ती भी और अच्छी भी, तो ministry of health and family welfare option की मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका भी बिल्कुल ठीक है। सेवेंथ ऑफ मार्च, पक्का? सात मार्च, सेवेंथ ऑफ मार्च। बेटा मुझे याद है, फिर तुम्हें याद कैसे नहीं है? अगला क्वेश्चन है, किस राज्य द्वारा मुख्यमंत्री एकल महिला स्वयं रोजगार योजना शुरू करने की घोषणा करी गई है? अगर मैं आपसे ये कहना चाहूँ कि chief minister single women to start self employment scheme, ये कहाँ के द्वारा शुरू करी गई है? Chief minister single women to start self employment scheme, Telangana है, उत्तराखंड है, आंध्र प्रदेश है, या फिर मैं बात करूँ हिमाचल प्रदेश। तो भाई कुल मिलाकर के स्वरोजगार जो सिंगल वुमेन्स है उनके लिए इसको शुरू किया गया है। तो तेलंगाना है, उत्तराखंड है, आंध्र प्रदेश है, या फिर हम बात करें हिमाचल प्रदेश। पक्का? ऑलमोस्ट सबका आंसर आ चुका भाई, उत्तराखंड। हाँ, उत्तराखंड सरकार के द्वारा इसको शुरू किया गया था। प्रख्यात लेखक डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी के उपन्यास पागलखाना को वर्ष 2022 के व्यास सम्मान के लिए चुना गया है। इन्हें कौन से नंबर का व्यास सम्मान दिया गया है? तो बात है 1991 के आसपास की, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा तीन पुरस्कार जो है वो शुरू किए जाते हैं। तीन पुरस्कार, या फिर मैं बात करूं तो तीन अवार्ड। एक तो आपका हो जाएगा सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान।
एक हो जाएगा आपका व्यास सम्मान, व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान, और एक आपका क्या हो जाएगा तो भाई बिहारी सम्मान, बिहारी सम्मान, ठीक है, बिहारी सम्मान। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? ज्ञान चतुर्वेदी को उनतीसवां, तीसवां, इकतीसवां या बत्तीसवां, है ना, कौन से नंबर का जो है वो व्यास सम्मान इनको जो है वो मिल रहा है? व्यास सम्मान, व्यास सम्मान 2022 किनको मिला है? ज्ञान चतुर्वेदी को, ज्ञान चतुर्वेदी को, ज्ञान चतुर्वेदी को। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा इसमें से? बत्तीसवां। अरे ऑलमोस्ट सबका आंसर आ चुका है भाई। करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? बत्तीसवां। अच्छा, ये है ज्ञान चतुर्वेदी, चतुर्वेदी जी, और ये इनका उपन्यास हो जाएगा पागल खाना। हालांकि जब हम 2021 की बात करते हैं तो 2021 का जैसे कुछ अवार्ड्स हैं, 2021 का जो मिला था वो असगर वजाहत को मिला था व्यास सम्मान महाबली के लिए। 2020 का शरद पगारे को मिला था पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए। 2019 का नासिरा शर्मा को मिला था कागज की नाव के लिए। 2018 का लीलाधर जोगड़ी को मिला था जितने लोग उतने प्रेम के लिए। और 2017 का ममता कालिया को मिला था किसके लिए? तो भाई दुखम सुखम के लिए, ठीक है। तो इतनी बात आपको यहाँ से क्या रखनी है, याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखो, ब्रिटिश वास्तुकार सर डेविड चिपरफील्ड ने 2023 प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार जीता है। 45वां प्रित्जकर पुरस्कार समारोह मई 2023 में आयोजित किया जाएगा और ये कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो भाई सबसे बड़ी बात तो ये याद रखिएगा कि ये इस बार कौन से नंबर के प्रित्जकर पुरस्कार हैं, तो भाई ये हो जाएंगे फोर्टी फिफ्थ नंबर के, है ना, फोर्टी फिफ्थ नंबर का प्रित्जकर प्राइज। और ये इसका जो आयोजन होगा वो कहाँ पर होगा? एथेंस ग्रीस में, पेरिस फ्रांस में, लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया में, या फिर ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में? हाँ, आंसर आया किसी का? पक्का? चलिए, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा हमारा? करेक्ट आंसर बनेगा एथेंस ग्रीस में। अच्छा, इसके अलावा इससे पहले वाला जो प्रित्जकर प्राइज मिला है वो फ्रांसीसी केरे को मिला था, है ना, शायद आप लोगों को याद हो, है ना। ये 2023 का है, लेकिन 2022 में किनको मिला था? तो ये फ्रांसीसी केरे को मिला था। 2021 का जो प्रित्जकर प्राइज है ये किनको दिया गया है? तो ये एनी लेकोटेन को और जीन फिलिप वासल को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में ली चियांग को देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में अपॉइंट किया गया है? तो भाई देश के जो नए प्रधानमंत्री अपॉइंट हुए हैं इनका नाम हो जाएगा ली चियांग। और ली चियांग की मैं बात करूं तो आंसर हमारा क्या बनेगा? चाइना।
पक्का? Li Qiang, C for China. China को पीछे कर दिए हैं भाई हम लोग, जरा डिफरेंस बताना चाइना की पॉपुलेशन में और इंडिया की पॉपुलेशन में, चाइना की जनसंख्या में और भारत की जनसंख्या में, चाइना की, चीन की जनसंख्या, बस एक डिफरेंस मोटा मोटा मिलियन में बता दो। चीन की जनसंख्या भाई भारत से ज़्यादा हो गई है, है ना। भारत की जनसंख्या, भारत की जनसंख्या दोनों में मोटा मोटा डिफरेंस 2.9 मिलियन। किसी सिंगल बच्चे का आंसर आया 2.9? अरे वाह, क्लैपिंग करो जिनका आंसर आ चुका 2.9 मिलियन। आंसर क्या बनेगा हमारा? 2.9 मिलियन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चाइनीज प्रेसिडेंट है जिनपिंग, ये थर्ड टाइम वापस से प्रेसिडेंट बन गए चाइना के। अगला क्वेश्चन है, एक देश एक चालान का प्रयोग करने वाला पहला राज्य जो बना है ये कौन सा बना है? तो भाई बात हो रही है यहाँ पर किसकी? तो बात हो रही है first state to use one country one challan, है ना, एक देश एक चालान, एक देश एक चालान का प्रयोग करने वाला जो पहला राज्य है वो है केरला, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर मैं बात करूं तो मध्य प्रदेश। अभी नहीं हुई बेटा, हो गई है, तुम पीछे चल रहे हो। गुजरात, आंसर क्या बनेगा? तो आंसर बनेगा आपका गुजरात, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना का अब तक का सबसे बड़ा द्विवार्षिक एक्सरसाइज है जिसका नाम हो जाएगा, सॉरी नाम तो आपको बताना है ना क्योंकि ये अभी खत्म हुआ है मार्च में। तो भारतीय नौसेना का अब तक का सबसे बड़ा द्विवार्षिक अभ्यास अरब सागर में संपन्न हुआ है, इसका नाम आपको बताना है। हाँ हाँ, ट्रॉपिक्स है, फ्रिंजेक्स है, शिन्यू मैत्री है, कोबरा वॉरियर है, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? गुजरात। गुड इवनिंग निर्भय पटेल, जब तक तुमको गुड इवनिंग नहीं बोलेंगे बेटा तुम्हारी इवनिंग गुड होने की ना है, है ना, और फिर तुम्हें क्लास को चलने नहीं देना है। एकदम कतई छोटा सा दोस्त समझ लिए हैं हमको, है ना। हाँ मतलब लाइक तुरंत रूठ जाते हैं हमसे, है ना। मैसेज के रिप्लाई ना करो टेलीग्राम पे तो तो मुंह फुला ही लेते हैं, लाजमी है फिर तो क्लास में बिल्कुल ना आते। बेटा एक बात सोचो, इतना समय नहीं मिल पाता कि सबके मैसेजेस के रिप्लाई करूं, ठीक है। खैर आंसर क्या बनेगा? ट्रोपेक्स, ट्रोपेक्स। चलो तो करेक्ट आंसर बनेगा ट्रोपेक्स। हाँ जैसे ऐसा होता है ना, साथ वाले फ्रेंड्स होते हैं तो ये हमको अपने साथ वाला दोस्त समझ लिए हैं बिल्कुल, है ना, जैसे चंगू मंगू, है ना, तो वैसे ही सोचते हैं अगर मैं चंगू हूँ तो वो मंगू है, अगर मैंने ऐसे बोल दिया गुड इवनिंग तो वो गुड इवनिंग बोलना पड़ेगा मैम को ना, गुड मॉर्निंग बोल दिया तो गुड मॉर्निंग बोलना पड़ेगा मैम को, जाएंगी कहाँ नहीं बोलेंगे तो हम तबाही मचा देंगे कमेंट सेशन में। <laughs> भाई बच्चे बड़े खतरनाक है कसम से।
यार क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के सेकंड वाले एडिशन का आयोजन जो करेगा ये कहाँ पर करेगा? तो भाई ये याद रखिएगा वर्ल्ड फूड, हाँ हाँ वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 इसका आयोजन कहाँ पर होगा? तो दिल्ली है, मुंबई है, कोलकाता है, या फिर मैं बात करूँ चेन्नई। हाँ गुरु कम दोस्त हो मैम, अच्छा <laughs> दिल्ली, बिल्कुल भाई, तो याद रखेंगे देश की राजधानी दिल्ली। अगला क्वेश्चन है 10 और 11 मार्च को आयोजित समुद्री साझेदारी अभ्यास जिसको हम कहते हैं मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज, जिसको हम कहते हैं एमपीएक्स। एमपीएक्स में आईएनएस सह्याद्री ने किस देश की नौसेना के साथ भाग लिया है? सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो एमपीएक्स एक्सरसाइज होती है ये होती किसके साथ है और जिस देश के साथ होती है, हमारी साइड से किसने पार्टिसिपेट किया, तो आईएनएस सह्याद्री ने हमारे साइड से पार्टिसिपेट किया है। आईएनएस सह्याद्री, आईएनएस सह्याद्री ने हमारे साइड से क्या किया है, पार्टिसिपेट किया है। तो एमपीएक्स हमारी किसके साथ होएगी? फ्रांस के साथ। चलो तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर आपका बनेगा फ्रांस। अगला क्वेश्चन है 95 अकादमी पुरस्कारों में हॉलीवुड गानों को पछाड़ करके मशहूर भारतीय गीत नाटू नाटू ने इतिहास रच दिया है। यह गाना एम एस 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 राजमौली की प्रसिद्ध किस भाषा की फिल्म आरआर का है? तो ये जो आरआर आपकी मूवी है ये किस लैंग्वेज की है? क्योंकि नाटू नाटू तो सॉन्ग इसी का है, नाटू नाटू, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा? हिंदी है, तमिल है, तेलुगु है, या फिर मैं बात करूं तो कन्नड़। तेलुगु, सब लोग आंसर दे दिए भाई, करेक्ट। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी तेलुगु। वैसे इसमें ऑस्कर 2023 में भारत को दो पुरस्कार मिले हैं, इनमें से द एलिफेंट व्हिस्पर्स को बेस्ट शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड भी जो है वो दिया गया है। तो आप ये याद रखिएगा कि द एलिफेंट व्हिस्पर्स को बेस्ट शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री अवार्ड जो है ये दिया गया है। बाकी सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ये ब्रेडन फ्रेजर है और बेस्ट अभिनेत्री मिशेल योह है, ठीक है। तो एक्टर और एक्ट्रेस तो एटलीस्ट याद होने चाहिए। किस देश ने 25 साल में पहली बार महिलाओं को सेना में भर्ती करने का फैसला लिया है? तो भाई हम फीमेल्स को भी क्या करेंगे, अब सेना में भर्ती करेंगे। तो किस देश ने 25 साल में पहली बार महिलाओं को सेना में भर्ती करने का फैसला किया है? तो ये किया है कंबोडिया ने, है ना। ये किया है किसने? तो भाई ये किया है कंबोडिया ने। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है 14 MARCH 2023 से तीन महीने की अवधि के लिए एलआईसी का जो अंतरिक्ष अध्यक्ष बनाया गया ये किसे बनाया गया है? भाई देखो मैनेजिंग चेयरमैन बनाया गया है सिर्फ ओनली थ्री मंथ्स के लिए मैनेजिंग चेयरमैन, है ना। मैनेजिंग चेयरमैन बनाया गया है एलआईसी का केवल और केवल कितने मंथ के लिए? तो केवल और केवल थ्री मंथ के लिए। कब से? तो मार्च चौदह से, चौदह मार्च से, चौदह मार्च से पन, आ, मार्च से चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल से चौदह मई।
मई तक। उसके बाद फिर कोई ना कोई फाइनल इसका हेड जो है वो बन जाएगा, ठीक है। हाँ हाँ आगे बढ़े, मैंने भी कंबोडिया ही बोला है बेटा, तुमको सुना ही थोड़ा सा हल्का सा कम दे रहा है। खैर करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? सिद्धार्थ मोहंती। हाँ, इस समय एलआईसी के जो हेड बन गए हैं वो कौन बन गए? तो वो बन गए सिद्धार्थ मोहंती। ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? तो दुनिया का जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है ये आपका बनाया गया है और ये कहाँ पर बनाया गया है? इसकी लंबाई भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि मैम इसकी लंबाई कितनी है। जो गोरखपुर वाला जो था उसको पीछे कर दिया है, है ना। गोरखपुर का जो रेलवे प्लेटफॉर्म था ये अब सेकंड पर आ गया है, ठीक है। तो फर्स्ट पर कौन सा होगा? हुबली धारवाड़, गोरखपुर, कोल्लम, विशाखापट्टनम, सिद्धारुद्धा स्वामी जी रेलवे स्टेशन। अरे वाह, सिद्धारुद्धा स्वामी जी रेलवे स्टेशन, ऑप्शन हमारा हुबली धारवाड़ बिल्कुल ठीक है। पंद्रह सात, हाय गजब भाई साहब, पंद्रह सात मीटर है ना, पंद्रह सात मीटर, पंद्रह सात मीटर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चुनाव आयोग द्वारा चुनाव प्रक्रिया पर जागरूकता पैदा करने के लिए कहां पर वोट फेस्ट 2023 का आयोजन किया गया है? तो भाई वोट फेस्ट 2023, वोट फेस्ट 2023 और इसका जो आयोजन किया गया है वो कहां पर किया गया है? दिल्ली है, मुंबई है, लखनऊ है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूं तो बेंगलुरु। वोट फेस्ट, हाँ 1507 बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है भाई, 1507 बिल्कुल ठीक है। वोट फेस्ट की मैं बात करूं तो आंसर हमारा क्या बनेगा? बेंगलुरु, पक्का? हाँ मैम पक्का। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका बैंगलोर या फिर बेंगलुरु। अगला क्वेश्चन है, किसकी अध्यक्षता में हुई भारतीय ओलंपिक संघ की बैठक में तय किया गया कि वर्ष 2024 में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल उत्तराखंड में उत्तराखंड में होंगे। हालांकि जो थर्टी सिक्स नंबर के नेशनल गेम्स हैं, थर्टी सिक्स नंबर के नेशनल गेम्स हैं, ये गुजरात में आयोजित किए गए हैं, गुजरात में। थर्टी सेवेंथ वाले कहाँ पर होंगे, जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। थर्टी सेवेंथ वाले नेशनल गेम्स और थर्टी एट्थ वाले कहाँ पर होंगे, तो ये होने वाले हैं उत्तराखंड में, है ना, ये होंगे उत्तराखंड में, यूके में। और ये पीटी उषा जी की अध्यक्षता में ये तय किया गया है, पीटी उषा जी की अध्यक्षता में। हाँ पीटी उषा बिल्कुल ठीक है। जरा ये बताओ थर्टी सेवेंथ वाले जो होंगे ये कहाँ पर होंगे?
गोवा थर्टी सेवेंथ वाले। चलो तो आंसर क्या बनेगा? थर्टी सेवेंथ वाले होंगे गोवा में। थर्टी सेवेंथ वाले कहाँ पर होंगे? तो गोवा में। अगला क्वेश्चन है, बहुपक्षीय अभ्यास ला पेरोस का कौन सा संस्करण हिंद महासागर में तेरह और चौदह MARCH 2023 तक आयोजित हुआ है? तो बात हो रही है ला पेरोस की, और ये जो ला पेरोस है इसका कौन सा एडिशन है? तो फर्स्ट है, थर्ड है, एट्थ है, या फिर मैं बात करूं तो टेंथ वाला एडिशन हो जाएगा। ला पेरोस का कौन सा एडिशन है? हाँ, गोवा माय ड्रीम प्लेस। हाँ हाँ बेटा मेरा भी है, लेकिन ड्रीम तो नहीं पता, लेकिन हाँ ये है कि एक बार जाना ज़रूर है। सोच रहे हैं तुम ही में से कोई आ जाए तो ठीक है, चलेंगे गोवा। ऐसे तो पता नहीं कब जा पा रहे हैं, लेकिन तुम लोग भी तो मेरी नहीं सुनते। थर्ड, थर्ड पक्का? चलो तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा थर्ड, यानी ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश शीर्ष आयातक बना है? आयातक का मतलब होता है कि जो सबसे ज्यादा इंपोर्ट करता है, है ना, जिसको हम इंपोर्टर कहते हैं, जो सबसे ज्यादा इंपोर्ट करता है। तो इंपोर्ट करने वाला जो देश है वो कौन सा बना है? तो भाई ये बना हुआ है भारत, है ना। सबसे ज़्यादा हथियार जो इंपोर्ट करता है वो अपना प्यारा भारत है। और भारत आपको पता है कि सबसे ज़्यादा अगर मैं देखने की कोशिश करूं तो हमने रशिया से क्या लिए हैं, हथियार लिए हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड पर फ्रांस हो जाएगा, थर्ड पर आपका यूनाइटेड स्टेट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट पर आपका रशिया है, सेकंड पर फ्रांस से हम सबसे ज़्यादा हथियार लेते हैं, वेपन्स लेते हैं, और थर्ड पर यूनाइटेड स्टेट हो जाएगा। एक्चुअल में सबसे ज़्यादा आयात जो करता है हथियारों को वो अमेरिका है, है ना, लेकिन वो अलग बात है कि भारत सबसे ज्यादा कहाँ से लेता है, रशिया से। इसके बाद आप लोग देखोगे तो सेकंड पर कौन हो जाएगा, रशिया, और थर्ड भी मैं बात करना चाहूँ तो थर्ड पर हो जाएगा फ्रांस। तो कुल मिला के सबसे बड़ा इंपोर्टर कौन है, तो अपना प्यारा भारत। और एक्चुअल में देखोगे कि सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है कौन, तो एक्सपोर्टर की अगर हम बात करते हैं तो वो आपका यूनाइटेड स्टेट हो जाएगा, यानी कि अमेरिका हो जाएगा, ठीक है। हाँ वो अलग बात है कि हम सबसे ज्यादा कहाँ से लेते हैं, तो हम सबसे ज्यादा रशिया से लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है भिखारी मुक्त शहर नामक एक नई स्कीम शुरू करी गई है, और ये जो स्कीम है इसको कहाँ पर शुरू किया गया है, तो भिखारी मुक्त नामक शहर एक जो नई पहल शुरू करी गई है ये कहाँ पर शुरू की गई है, तो भाई महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, या फिर मैं बात करने की कोशिश करूँ तो आंध्र प्रदेश। भाई ये शुरू की गई है आपकी कहाँ पर, महाराष्ट्र में, है ना, कहाँ पर, महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार एक नई योजना मुख्यमंत्री जनजाति जीविका मिशन को जो है वो शुरू करेगा? ये भी इंपॉर्टेंट बनेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सीएम ट्राइबल लाइवलीहुड मिशन, सीएम ट्राइबल लाइवलीहुड मिशन, और ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो उड़ीसा है, केरला है, मणिपुर है, या फिर अगर आप बात करोगे तो मेघालय। एमपी मैम, चलो तो आंसर क्या बनेगा? सीएम ट्राइबल लाइवलीहुड मिशन को जो शुरू किया गया वो उड़ीसा है, केरला है, मणिपुर है, या फिर हम बात करें मेघालय, उड़ीसा। हाँ बिल्कुल, the one and only answer बनेगा उड़ीसा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट बनी है, और ये पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो वंदे भारत एक्सप्रेस एक्सप्रेस का संचालन करने वाली, वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट जो बनी है ये कौन बनी है? तो सुरेखा यादव है, शैलजा धामी है, सुरभि जखमोला है, या फिर मैं बात करूं वैशाली हिवासे। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा हमारा? सुरेखा यादव, पक्का Surekha Yadav, option A. Next question क्या रहा है, नदियों के अस्तित्व को बचाने और लोगों को इसके बारे में जागरूक करने के लिए प्रतिवर्ष चौदह मार्च को नदियों के लिए कार्यवाही का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इस बार कौन से नंबर का मनाया गया है? तो भाई international day of action for rivers, international day of action for rivers, international day of action for rivers मनाते कब है? तो फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को मनाते हैं, फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को। इस बार कौन सा मनाया गया? ट्वेंटी सिक्स नंबर का। बेटा सबका आंसर गलत है, सिर्फ एक विजय का आंसर ठीक है, टू सिक्स ट्वेंटी सिक्स नंबर का ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, दस और ग्यारह मार्च को आयोजित समुद्री साझेदारी अभ्यास में आईएनएस सह्याद्री ने भाग लिया है, तो हम पढ़ चुके हैं ना, ये किसके साथ आयोजित हुआ हमारा? फ्रांस के साथ। सुप्रीम कोर्ट ने भारत में जंगली जानवरों के स्थानांतरण आयात की देखरेख के लिए समिति गठित करी है। इस समिति का जो अध्यक्ष बनाया गया वो किसे बनाया गया है? तो सुप्रीम कोर्ट ने भारत में जंगली जानवरों के स्थानांतरण आयात की देखरेख के लिए समिति का गठन किया। इस समिति का जो अध्यक्ष बनाया गया जस्टिस दीपक वर्मा है, जस्टिस सोनिया गिरधर गोखानी है, जस्टिस संदीप मेहता जी हैं, जस्टिस जसवंत सिंह जी हैं। तो एक ही आंसर मुझे दिख रहा है और वो करेक्ट आंसर बनेगा जस्टिस दीपक वर्मा। अगला क्वेश्चन है, पांच वर्षों में अपना सबसे बड़ा संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रीडम शील्ड ये किन दो देशों के बीच में शुरू हुआ है? हाँ जी, तो अगर हम बात करेंगे फ्रीडम शील्ड है ना, और ये जो फ्रीडम शील्ड एक्सरसाइज है ये किन दो देशों के बीच में आयोजित हुई है? तो भाई फ्रीडम शील्ड की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया और रशिया है, इंडिया और अमेरिका है, इंडिया और ओमान है, साउथ कोरिया और यूनाइटेड स्टेट हमारा क्या बनेगा? बिल्कुल ठीक आंसर बनेगा साउथ कोरिया और यूनाइटेड स्टेट। अगला क्वेश्चन है, रेशम कीट बीमा योजना शुरू करने वाला देश का जो पहला राज्य बन गया है ये कौन बन गया है? तो भाई रेशम कीट बीमा योजना।
ठीक है, रेशम कीट बीमा योजना शुरू जो करी है वो महाराष्ट्र, उत्तराखंड है, केरला या फिर मध्य प्रदेश है। बेटा आगे से करंट अफेयर का सेशन मॉर्निंग में ही हुआ करेगा, मॉर्निंग में ही हुआ करेगा, ठीक है, मॉर्निंग सेवन ए एम, चाहे संडे हो, चाहे मंडे हो, चाहे ट्यूसडे हो, चाहे वेडनेसडे हो, चाहे थर्सडे हो, चाहे फ्राइडे हो, चाहे सैटरडे हो, कुछ भी हो, है ना। तो आगे से मॉर्निंग में ही हुआ करेगा seven A M, seven A M, इसके अलावा नो टाइम, ठीक है, और किसी टाइम नहीं हुआ करेगा, क्योंकि बाकी समय पे तुम आते नहीं हो, है ना, तुम आते नहीं हो। आज मैंने सोचा था मैं थोड़ा सा आराम कर लूं क्योंकि मेरा कंटिन्यू सेशन चलता है, लेकिन मेरे आराम के चक्कर में तुम सारे के सारे गायब हो जाते हो, ठीक है। बिल्कुल भाई बिल्कुल, हाँ हाँ मॉर्निंग में ही सही रहता है। हाँ एक मासूम प्रिया कह रही मैम दो बजे लिया करो। बेटा मासूम, बहुत मासूम हो तुम। खैर सिल्क वॉर्म इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूं तो ये किसके द्वारा शुरू की गई है? उत्तराखंड के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने किस देश की सेना के साथ संयुक्त अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र के तेरहवें संस्करण में पार्टिसिपेट किया है? तो अगर हम बात करना चाहें बोल्ड कुरुक्षेत्र, इसका थर्टींथ वाला एडिशन हुआ है और किसके साथ? सिंगापुर के साथ ना। ऑप्शन आपका क्या बनेगा? बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, सॉरी ऑप्शन आपका डी है ना, सिंगापुर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना, ये अच्छा एफ इंडेक्स हो रहा है ये, ओके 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 ओके। देखो भारतीय सेना 21 मार्च से 30 मार्च तक औंध सैन्य स्टेशन में बहुराष्ट्रीय अफ्रीका सैन्य अफ्रीका भारतीय क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास, कुछ नहीं है, बस केवल एफ इंडेक्स याद रखिएगा, बात खत्म, है ना। Indian Africa field training exercise है ये, ठीक है, Africa India field training exercise है, नाम हो जाएगा एफ इंडेक्स। और ये कहाँ पर, इसका कौन सा एडिशन हुआ है एफ इंडेक्स का? तो फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है या फोर्थ है? हाँ, एफ इंडेक्स का कौन सा एडिशन जो है वो आयोजित हुआ है? सेकंड एफ इंडेक्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या बनेगा? सेकंड। अगला क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंकिंग सेंट्रल बैंकिंग द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर का जो अवार्ड मिला है 2023 का, तो ये किनको मिला है? तो गवर्नर ऑफ द ईयर अगर हम बात करें, governor of the year award 2023 ये किनको मिला है? तो दिनेश कुमार खारा है, रघुराम राजन है, शक्तिकांत दास है, या फिर हम बात करेंगे शशिधर जगदीशन। तो केवल एक ही पर्सन हो सकते हैं, नाम है इनका क्या? तो भाई शक्तिकांत दास इस समय 25वें गवर्नर हैं आर्मी के, आरबीआई के, है ना, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हो जाएंगे शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बुमुचू एक वार्षिक पवित्र जल फूलदान फेस्टिवल है। बस इतना बताना है कि ये जो बुमुचू है इसका संबंध कहाँ से हो जाएगा? बुमुचू है ना, या फिर हम ये कह सकते हैं बुमचू, बुमचू। तो बुमचू का जो संबंध हो जाएगा ये कहाँ से हो जाएगा? सिक्किम में, मणिपुर है, मेघालय, या फिर अगर हम बात करें तो मिजोरम।
बुमचू, बुमचू का जो संबंध है वो कहाँ से हो जाएगा? तो सिक्किम है, मणिपुर है, मेघालय, या फिर हम बात करें मिजोरम, तो बुमचू का संबंध कहाँ से होगा भाई? तो आंसर हमारा बनेगा सिक्किम। अगला क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक क्षेत्र ने हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री चुनौतियों पर चर्चा करने के लिए कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन के तहत कोलकाता में टेबल टॉप अभ्यास के कौन से एडिशन का आयोजन किया गया है? तो टेबल टॉप एक एक्सरसाइज है जिसका नाम हो जाएगा table top exercise. Table top exercise, ये एक्सरसाइज है किसकी? तो इंडियन कोस्ट गार्ड की एक्सरसाइज है ये, है ना, इंडियन कोस्ट गार्ड की आईसीजी की एक्सरसाइज है। इसका कौन सा एडिशन किया गया? इसका फोर्थ वाला एडिशन हो जाएगा, ऑप्शन हमारा डी। अगला क्वेश्चन है, किसके पूर्व निदेशक के विजया रामा राव का 85 वर्ष की उम्र में निधन हो चुका है? तो भाई एक हेड है, लेकिन ये किस चीज के हेड है ये आपको बताना है। नाम इनका क्या हो जाएगा? तो के विजया रामा, के विजया रामा, सेबी के, नाबार्ड के, सीबीआई के, या फिर मैं बात करूं तो बीएसएफ के। तो आंसर हमारा एक ही बनेगा, आंसर बनेगा हमारा सीबीआई, ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, भारतीय नौसेना किस देश की नौसेना के साथ अभ्यास अल मोहद अल हिंदी 2023 के लिए तैयार है? तो एक एक्सरसाइज आयोजित की जा रही है, इसका सेकंड वाला एडिशन होगा अभी मई के लास्ट में, या फिर अभी पता चल जाएगा कि कब इसका आयोजन होगा, तो ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करना चाहें अल मोहद अल हिंदी, अल मोहद अल हिंदी सेकेंड एडिशन होगा इसका, सेकेंड सेकेंड एडिशन होगा इसका। तो किसके साथ हो रहा है ये हमारा? सऊदी अरब के साथ, अल मुहद अल हिंदी ये सऊदी अरब के साथ। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सम्मान 2022 के लिए चुना गया है और ये किन्हें चुना गया है? तो सरस्वती सम्मान असगर वजाहत, ज्ञान चतुर्वेदी है, रामधर, अरे शिव शंकरी जी को, बिल्कुल। तो अगर हम बात करते हैं किसको लेकर के सरस्वती सम्मान शिव शंकरी, अच्छा इनकी रचना का नाम क्या? सूर्यवंशम, सूर्यवंशम, हाँ इनकी रचना का नाम क्या हो जाएगा? तो सूर्यवंशम। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय की सहायता से किस शहर में एग्री यूनिफेस्ट का उद्घाटन किया गया है? तो बात हो रही है एग्री यूनिफेस्ट की, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे एग्री यूनिफेस्ट की, तो इसका आयोजन किया गया था बैंगलोर में, और बैंगलोर बोला जाए तो आंसर हमारा क्या बनेगा भाई? हाँ, एग्री यूनिफेस्ट बैंगलोर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हाँ क्वेश्चन कह रहा है एशिया का सबसे बड़ा एक फेस्टिवल है, एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मेला जिसका नाम है आहार 2023, और आहार 2023 का जो आयोजन किया गया है ये कहाँ पर किया गया है? तो दिल्ली। आहार की बात हो रही है तो आंसर क्या बनेगा? दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, 2023 में विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में नामित किया गया है, तो भाई फर्स्ट पर हो जाएगा आपका सिंगापुर, सेकंड आपका हमाद है, थर्ड आपका टोक्यो है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तो फर्स्ट की मैं बात करूं तो फर्स्ट आपका हो जाएगा सिंगापुर, चांगी एयरपोर्ट, ठीक है, चांगी एयरपोर्ट।
दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का नाम दिया और 2023 में छत्तीसवें स्थान पर यह रहा है, 2022 में सैंतीसवें। हैदराबाद की बात करते हो तो ये पैंसठवें पे रहा है और बैंगलोर की अगर हम बात करते हैं तो ये सिक्सटी नाइनवें स्थान पर है। कुल मिलाकर के टॉप हंड्रेड में हमारे तीन एयरपोर्ट शामिल हैं टॉप हंड्रेड में। विश्व में मैं बात करूं तो हमारे कितने एयरपोर्ट हैं, तो हमारे तीन एयरपोर्ट जो है वो टॉप हंड्रेड में शामिल है। 2022 के लिए Chameli Devi Jain award for outstanding women media person का विजेता जो चुना गया, ये किसको चुना गया है? तो 2022 के लिए चमोली चमेली देवी, ये पत्रकारिता में दिया जाता है। कुल मिलाकर के जो फीमेल पत्रकार होती हैं उनको, जो विपरीत स्थितियों में पत्रकारिता करती हैं उनको दिया जाता है, ठीक है। तो 2022 के लिए Chameli Devi Jain award for outstanding women media person का विजेता किन्हें चुना गया है? तो धन्या राजेंद्रन को। ऑप्शन की मैं बात करूं तो ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल ठीक है, धन्या राजेंद्रन को। अगला क्वेश्चन है, तंबाकू नियंत्रण प्रयासों के लिए किस शहर को 2023 partnership for healthy cities award से सम्मानित किया गया है? तो आंसर आपका क्या बनेगा? तो भाई तंबाकू नियंत्रण प्रयासों के लिए किस शहर को 2023 partnership for healthy cities award से सम्मानित किया गया है? आंसर बनेगा हमारा बैंगलोर। बैंगलोर बोला जाए तो कर्नाटक। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है, सातवें अंतर्राष्ट्रीय मधुमेह शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन ये पुणे में किया गया है। पुणे बोला जाए तो महाराष्ट्र बिल्कुल ठीक है, है ना। Seventh international diabetes summit, seventh international diabetes summit की मैं बात करूं तो पुणे महाराष्ट्र में। पुरुष और महिला वर्ग में hockey India Balbir Singh senior award for player of the year 2022 से चुना गया। जरा इस क्वेश्चन का आंसर आप दे दें, अच्छा क्वेश्चन है, आप दे देंगे तो अच्छा लगेगा। चलो आगे बढ़ो, तो पुरुष और महिला वर्ग में hockey India Balbir Singh senior award for player of the year 2022 Hardik Singh और सविता पूनिया, हार्दिक सिंह और सविता पूनिया, बिल्कुल भाई करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा, हार्दिक सिंह और सविता पूनिया। हाँ जी, हार्दिक सिंह और सविता पूनिया। बाकी hockey India major Dhyanchand life time achievement award किनको मिला है? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड आप याद रखिएगा गुरुबख्श सिंह को दिया गया है। तो ये आपके कितने क्वेश्चन थे? ये आपके 76 क्वेश्चन मैंने आपको कराए। आपको सेशन कैसा लगा एक बार आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। और हाँ, कल से एक नई शुरुआत करते हैं सुबह सात बजे वाले सेशन में, तो मैं तैयार हूँ, क्या आप तैयार हैं? और अगर हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। बाकी मुलाकात करते हैं सुबह सात बजे। अस्सी नहीं है, सेवेंटी सिक्स के आसपास क्वेश्चन थे।
दस दिन का और कंटेंट बचा है मार्च में, बीस मार्च से लेकर के तीस मार्च तक का कंटेंट जो है वो बाकी है, ठीक है। तो ये वाला मैंने इस बार करा देना है, मतलब इस सैटरडे या फिर इस वाले संडे को, और इस वाले संडे को क्लास सुबह ही होगी, ठीक है। तो इस संडे को क्लास आप लोगों की सुबह ही होगी, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, ओके, ठीक है। चलिए तो मुलाकात करते हैं अब कल सुबह सात बजे। बस आप लोगों से मुलाकात हो जाती है, ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। कोई मतलब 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 तो खैर था ही क्लास लेने का, ऐसा नहीं है कोई मतलब नहीं था, लेकिन पूरा दिन हो जाता है जब आपसे मिलते नहीं हैं तो थोड़ा सा अच्छा सा नहीं लगता। बाकी बूस्टर डोज आप लोगों को शायद काफ़ी हेल्प कर रही होगी, ठीक है, हाँ बिल्कुल। तो और भाई बहुत अच्छा लग रहा है, तुम लोग वहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर, काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि मैम आप उसमें वॉइस भी दे देते, तो बेटा आप लोगों को वॉइस के लिए मैं एक बार टीम से बात कर लेती हूँ, और अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे तो वॉइस आपको मिल जाएगी बूस्टर डोज में, ठीक है। आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें और सीखते रहें मेरे साथ और पूरी ssc wallah टीम के साथ। मिलते हैं कल सुबह सात बजे, ठीक है, एक नए जोश नए जुनून के साथ, है ना। सोमवार होगा, बढ़िया परफॉर्म करेंगे, एक नंबर, ठीक है।